Hello friends, welcome to Prashant IAS. So friends, last class में हमने राज्यसभा चुनाव तक अपनी चर्चा को पूरा कर लिया था और इस क्लास में हम अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। सो फ्रेंड्स, इस क्लास में हम ओपन बैलेट सिस्टम यानी कि खुली मतपत्र प्रणाली या फिर खुले मतदान के साथ अपनी चर्चा को शुरू करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहां पर सबसे पहले हमें यह जानना है कि राज्यसभा चुनाव ओपन बैलेट सिस्टम यानी कि खुली मतपत्र प्रणाली द्वारा करवाए जाते हैं। ओके, तो सबसे पहली चीज यहां पर हमें क्या जानना है, तो यहां पर हमें सबसे पहली चीज जानना है कि राज्यसभा चुनाव ओपन बैलेट सिस्टम यानी कि खुली मतपत्र प्रणाली या फिर खुले मतदान द्वारा करवाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हमारे सामने प्रश्न उठता है कि राज्यसभा चुनाव में ओपन बैलेट सिस्टम या फिर खुली मतपत्र प्रणाली से क्या मतलब है। ओके, तो आइए अब हम इस बात को समझने की कोशिश करते हैं कि ओपन बैलेट सिस्टम या फिर खुली मतपत्र प्रणाली का मतलब क्या होता है। सो फ्रेंड्स, आइए एक उदाहरण के जरिए मैं आपको इस कॉन्सेप्ट को समझाने का प्रयास करता हूं। तो स्क्रीन पर आप एक डायग्राम देख रहे होंगे। सो ये पोलिंग स्टेशन का डायग्राम है। पोलिंग स्टेशन का अर्थ होता है मतदान केंद्र, यानी कि जहां पर जाके मतदान किया जाता है। ओके, तो ये वाला जो जितना भी एरिया है ये क्या है, ये पोलिंग स्टेशन है, यानी कि ये मतदान केंद्र है। और ये जो रास्ता है ये पोलिंग स्टेशन के लिए रास्ता है। अब फ्रेंड्स, कल की क्लास में मैंने आपको बताया था, कल की क्लास में मैंने आपको राजस्थान स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि राजस्थान विधानसभा का एग्जाम्पल लेकर आपको पूरी की पूरी चुनाव प्रक्रिया समझाई थी। तो आज भी हम राजस्थान स्टेट असेंबली राजस्थान विधानसभा का एग्जाम्पल लेकर ही आगे की प्रक्रिया को समझेंगे। सो फ्रेंड्स, आइए जल्दी से रिवाइज करते हैं कि कल की क्लास में मैंने आपको क्या बताया था। सो फ्रेंड्स, कल हमने डिस्कस किया था कि राज कि हमने कल मान लिया था कि राजस्थान की जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें केवल दो राजनीतिक दल हैं, राजनीतिक दल ए और दूसरा राजनीतिक दल है राजनीतिक दल बी। ओके, उसके बाद फ्रेंड्स, राजस्थान की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में यानी कि राजस्थान की विधानसभा में कुल कितनी सीटें हैं, 200 सीटें हैं। तो हमने अपने एग्जाम्पल में माना था कि राजनीतिक दल ए के पास 150 सीटें हैं और राजनीतिक दल बी के पास कितनी सीटें हैं, राजनीतिक दल बी के पास 50 सीटें हैं। ओके, और इस एग्जाम्पल को आगे लेते हुए मैंने आपको राज्यसभा के चुनाव की पूरी प्रक्रिया समझाई थी।
अब फ्रेंड्स मान के चलिए कि दो व्यक्ति हैं, ओके, ये एक व्यक्ति है जो कि मैं यहां पर ब्लू कलर में ड्रॉ कर रहा हूं, ये राजनीतिक दल ए का विधायक है। ओके, ये कौन है? ये राजनीतिक दल का एक विधायक है। ओके, और कहां से? राजस्थान की विधानसभा से। उसके बाद फ्रेंड्स जो मैं ऑरेंज कलर में व्यक्ति ड्रॉ कर रहा हूं, तो हम मान के चलते हैं कि ये जो व्यक्ति है ये राजनीतिक दल बी का विधायक है राजस्थान की विधानसभा में। ओके, तो ये वाला व्यक्ति कौन है? ये जो नीले रंग में मैंने यहां पर व्यक्ति ड्रॉ किया है ये राजस्थान विधानसभा में राजनीतिक दल ए का विधायक है। और मैंने जो ऑरेंज कलर में व्यक्ति ड्रॉ किया है ये राजनीतिक दल बी का विधायक है राजस्थान की विधानसभा में। अब फ्रेंड्स मान के चलिए कि जिस दिन चुनाव होना है उस दिन ये दोनों लोग भी पोलिंग स्टेशन पर यानी कि मतदान केंद्र पर अपना वोट देने आए। ओके, और ये मतदान केंद्र का गेट है और यहां से एंटर करके ये लोग मतदान केंद्र पर पहुंच जाएंगे। और ये क्या है? ये मतदान केंद्र है। अब फ्रेंड्स मैंने आपको कल बताया था कि मतदान केंद्र में इनको एक बैलेट पेपर दिया जाएगा, यानी कि एक मतपत्र दिया जाएगा और इस मतपत्र में इनको अलग-अलग प्रेफरेंसेस भरनी होगी, यानी कि अलग-अलग उम्मीदवारों को इनको अलग-अलग वरीयताएं देनी होगी। ओके, तो ये चीज मैं आपको कल की क्लास में समझा चुका हूं कि कि जो वोटर्स हैं यानी कि जो मतदाता हैं, मतदाता कौन है? तो विधानसभा के जो निर्वाचित विधायक हैं वो मतदाता हैं। तो मतदाताओं को एक मतपत्र दिया जाएगा यानी कि एक बैलेट पेपर दिया जाएगा और उस बैलेट पेपर को इन मतदाताओं द्वारा भरा जाएगा। अब फ्रेंड्स आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यहां पर ये चेयर्स क्यों डली हुई हैं। तो फ्रेंड्स ये जो ब्लू वाली सीट है इस पर राजनीतिक दल ए का एक ऑथराइज्ड एजेंट बैठेगा, यानी कि पॉलिटिकल पार्टी ए का एक अधिकृत एजेंट बैठेगा। और ये जो ऑरेंज, ये जो ब्राउन कलर की सीट है इस पर राजनीतिक दल बी यानी कि पॉलिटिकल पार्टी बी का एक ऑथराइज्ड एजेंट यानी कि एक अधिकृत एजेंट बैठेगा। ओके, सो अब हमारा सवाल है कि इन एजेंट्स का क्या काम है। ओके, यानी कि जो राजनीतिक दल ए का एजेंट है जो कि ब्लू कलर की कुर्सी पे बैठा है और राजनीतिक दल बी का जो एजेंट है जो कि ब्राउन कलर की कुर्सी पर बैठा है, इन दोनों का काम क्या है। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो ब्लू कलर का मैंने व्यक्ति बनाया है, ओके, जिसको अभी मैंने रेड सर्कल में बंद किया है, ये कौन है? ये राजनीतिक दल ए का विधायक है। तो जब राजनीतिक दल का ये विधायक मतदान केंद्र में अपना मत देने जाएगा तो इसको एक बैलेट पेपर भरना होगा, यानी कि इसको एक मतपत्र भरना होगा। उसके बाद जब इसने मतपत्र भर दिया तो अपना मतपत्र यानी कि बैलेट पेपर भरने के बाद उसको ये बैलेट पेपर अपनी राजनीतिक दल के अधिकृत एजेंट को दिखाना पड़ेगा। जैसे कि ये वाला विधायक राजनीतिक दल ए से है, ये वाला जो विधायक है ये राजनीतिक दल ए से है, तो इसको मतदान केंद्र में अपने बैलेट पेपर को यानी कि मतपत्र को भरने के बाद राजनीतिक दल ए के अधिकृत एजेंट को, राजनीतिक दल ए के एजेंट को अपना मतपत्र दिखाना पड़ेगा। ओके, बिल्कुल उसी प्रकार से फ्रेंड्स, ये वाला जो व्यक्ति है, ये वाला जो व्यक्ति है ये राजनीतिक दल बी का विधायक है। तो जब राजनीतिक दल बी का विधायक मतदान केंद्र में मत देने जाएगा तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, इसको भी एक मत पत्र यानी कि एक बैलेट पेपर भरना पड़ेगा। ओके, लेकिन अपने बैलेट पेपर यानी कि मतपत्र को जमा करने से पहले इसे राजनीतिक दल बी के एक अधिकृत एजेंट यानी कि राजनीतिक दल बी के एक ऑथराइज्ड एजेंट को अपना बैलेट पेपर यानी कि अपना मतपत्र दिखाना होगा। ओके, सो फ्रेंड्स, इसे इसलिए हम कहते हैं ओपन बैलेट सिस्टम यानी कि खुली मतपत्र प्रणाली। तो इसे हम ओपन बैलेट सिस्टम में खुली मतपत्र प्रणाली क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पर मतदान जो है, यहां पर वोटिंग जो है वो सीक्रेट नहीं है, यहां पर मतदान जो है, यहां पर वोटिंग जो है वो गुप्त नहीं है। ओके, तो यहां पर जो मतदान किया जा रहा है, यहां पर जो वोटिंग की जा रही है वो सीक्रेट नहीं है, वो गुप्त नहीं है। हर विधायक को अपने राजनीतिक दल के एक अधिकृत एजेंट को, हर विधायक को अपने राजनीतिक दल के एक अधिकृत एजेंट को अपना मतदान पत्र, अपना मतपत्र दिखाना होगा। ओके, तो जो राजनीतिक दल ए का अधिकृत एजेंट है उसको पता चल जाएगा कि राजनीतिक दल ए के विधायक जो हैं उन्होंने किस प्रकार से वोट दिया है। जैसे कि फ्रेंड्स, ये वाला विधायक जो है वो राजनीतिक दल ए का विधायक है, तो जब ये अपना वोट देने जाएगा, जब ये अपना मत देने जाएगा तो पोलिंग स्टेशन में यानी कि मतदान केंद्र में ये राजनीतिक दल ए के एक अधिकृत एजेंट को, राजनीतिक दल ए के एक ऑथराइज्ड एजेंट को अपना मतपत्र दिखाएगा। बिल्कुल उसी प्रकार से ये वाला जो विधायक है राजनीतिक दल बी का विधायक है, इसलिए अपना मतपत्र जमा करने से पहले ये राजनीतिक दल बी के एक अधिकृत एजेंट को, राजनीतिक दल बी के एक ऑथराइज्ड एजेंट को अपना मतपत्र दिखाएगा। और चूंकि अब इसका मतदान गुप्त नहीं रह गया है, क्यों? क्योंकि पार्टी के एजेंट को पता है कि इसने किसको मतदान किया है। ओके, पार्टी के एजेंट को पता है कि इसने किसको अपना मत दिया है, और इस कारण से अब इसका जो मत है वो गुप्त नहीं है, इसलिए इसे हम ओपन बैलेट सिस्टम या फिर खुली मतपत्र प्रणाली कहते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, ये जो खुली मतपत्र प्रणाली है यानी कि ओपन बैलेट सिस्टम है, इसका फायदा क्या है? तो इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि अब राजनीतिक दल ए को पता होगा कि मेरे जितने भी विधायक हैं उन्होंने राजनीतिक दल ए के जो सदस्य थे, राजनीतिक दल ए के जो उम्मीदवार थे राज्यसभा के चुनाव में, उनको ही वोट दिया है या नहीं दिया है। बिल्कुल उसी प्रकार से राजनीतिक दल बी को भी अब ये बात पता चल जाएगी कि मेरे जितने भी विधायक हैं उन्होंने राजनीतिक दल बी के, ओके, मेरे जितने भी विधायक हैं उन्होंने मेरे राजनीतिक दल के उम्मीदवारों को ही वोट दिया है, या फिर ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने किसी और राजनीतिक दल के उम्मीदवारों को वोट दे दिया हो। तो इसका क्या फायदा होता है कि इससे क्रॉस वोटिंग रुक जाती है। ओके, इससे क्रॉस वोटिंग रुक जाती है। क्यों? क्योंकि अब राजनीतिक दल ए को पता होगा कि मेरे राजनीतिक दल ए को ये पता होगा कि मेरे विधायकों ने मेरे ही पार्टी के जो उम्मीदवार हैं, मेरी ही पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको वोट दिया है या फिर नहीं दिया है। बिल्कुल उसी प्रकार राजनीतिक दल बी को भी ये पता चल जाएगा कि मेरी पार्टी के जो विधायक हैं उन्होंने मेरी पार्टी के उम्मीदवारों को ही वोट दिया है या फिर ऐसा तो नहीं कि उनने किसी और पार्टी के उम्मीदवारों को वोट दे दिया हो। ओके, तो इससे क्या होता है कि इससे क्रॉस वोटिंग पर काफी हद तक अंकुश लगाया जा सकता है। तो ये इस सिस्टम को हम कहते हैं फ्रेंड्स ओपन बैलेट सिस्टम या फिर खुली मतदान प्रणाली या फिर खुली मतपत्र प्रणाली। सो आइए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में, यानी कि यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है तो उसके पास क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यानी कि उसके पास क्या अहर्ताएं या फिर क्या योग्यता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली क्वालिफिकेशन क्या है राज्यसभा के लिए? तो राज्यसभा के लिए सबसे पहली क्वालिफिकेशन है citizen of India. Citizen of India यानी कि भारत का नागरिक। ओके, सिटीजन ऑफ इंडिया यानी कि भारत का नागरिक, यानी कि जो व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है, जो व्यक्ति राज्यसभा के लिए चुनाव लड़ना चाहता है, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए। तो सबसे पहली क्वालिफिकेशन क्या है कि जो व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है उसे भारत का नागरिक होना चाहिए। तो इस बात का यह मतलब हुआ कि सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिक ही राज्यसभा के सदस्य बन सकते हैं, कोई भी विदेशी नागरिक राज्यसभा का सदस्य नहीं बन सकता है। सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिक ही राज्यसभा के सदस्य बन सकते हैं। सो आइए अब हम बात करते हैं दूसरी क्वालिफिकेशन यानी कि दूसरी अर्हता के बारे में। सो फ्रेंड्स, इस दूसरी अर्हता को आइए हम एक उदाहरण के जरिए समझने का प्रयास करते हैं। तो मान के चलिए फ्रेंड्स कि ये व्यक्ति जिसे मैं स्क्रीन पर ड्रॉ कर रहा हूं ब्लू कलर में, ये व्यक्ति जो है ये राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है। ओके, और ये व्यक्ति जो मैं ऑरेंज कलर में ड्रॉ कर रहा हूं, मान के चलिए कि इस व्यक्ति को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि भारत निर्वाचन आयुक्त ने, भारत निर्वाचन आयोग ने नियुक्त किया है। तो फ्रेंड्स, दूसरी अर्हता क्या है कि इस व्यक्ति को यानी कि ये व्यक्ति जो कि राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है, उसे ऐसे किसी व्यक्ति की उपस्थिति में इस व्यक्ति को यानी कि वो व्यक्ति जो राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है उसे ऐसे किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी होगी जिसे भारत निर्वाचन आयोग ने अधिकृत किया हो। ओके, जैसे कि मान के चलिए कि इस व्यक्ति को चुनाव आयोग ने अधिकृत किया है कि ये शपथ दिला सकता है। ओके, तो अब इस व्यक्ति को यानी कि जो व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है उसे इस व्यक्ति की उपस्थिति में शपथ ग्रहण करनी होगी, उसे इस व्यक्ति की उपस्थिति में शपथ ग्रहण करनी होगी। तो इस बात को हम यूं भी बोल सकते हैं कि जो व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है उसे इस उद्देश्य हेतु चुनाव आयोग द्वारा अधिकृत किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी होगी। ओके, तो जैसे कि चुनाव आयोग ने इस व्यक्ति को अधिकृत किया है तो अब इस व्यक्ति को ये ऑरेंज वाले व्यक्ति की उपस्थिति में शपथ लेनी होगी। ओके, तो जो व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है उसे इस उद्देश्य हेतु चुनाव आयोग द्वारा अधिकृत किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी होगी। अब फ्रेंड्स, वो अपनी शपथ में किस चीज के लिए शपथ लेता है, ओके, यानी कि किस चीज के लिए शपथ ली जाती है। तो शपथ में बेसिकली दो पॉइंट्स होते हैं, दो पॉइंट्स के बारे में शपथ लेता है। सबसे पहला पॉइंट ये है शपथ का, शपथ का पहला पॉइंट होता है कि वह भारत के संविधान के प्रति सच्ची आस्था और निष्ठा रखेगा। ओके, तो पहला पॉइंट क्या है कि वो व्यक्ति भारत के संविधान के प्रति सच्ची आस्था एवं निष्ठा रखेगा। तो इस बात का यह मतलब है कि व्यक्ति इस बात की शपथ ले रहा है कि उसे भारत के संविधान में पूर्ण विश्वास है, उस व्यक्ति को भारत के संविधान पर पूरा विश्वास है और वो भारत के संविधान पर अपनी पूरी आस्था एवं पूरी निष्ठा रखता है। उसके बाद फ्रेंड्स दूसरा पॉइंट क्या होता है शपथ का? शपथ का दूसरा पॉइंट होता है कि वह व्यक्ति भारत की संप्रभुता एवं अखंडता को अक्षुण्ण रखेगा। ओके, संप्रभुता और अखंडता यानी कि sovereignty and integrity of India, sovereignty और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया यानी कि भारत की संप्रभुता एवं भारत की अखंडता, यानी कि व्यक्ति इस बात की शपथ लेता है कि वो भारत की संप्रभुता की यानी कि सोवरेनिटी ऑफ इंडिया की और भारत की अखंडता की यानी कि इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया की पूरी रक्षा करेगा। ओके, व्यक्ति भारत की संप्रभुता एवं उसकी अखंडता की रक्षा करेगा और उसको अक्षुण्ण बनाए रखेगा। तो इन दो चीजों के बारे में व्यक्ति को शपथ ग्रहण करनी होती है। सो आइए अब हम तीसरी अहर्ता यानी कि थर्ड क्वालिफिकेशन के बारे में चर्चा करते हैं। सो फ्रेंड्स, अब अगली अहर्ता व्यक्ति की एज यानी कि आयु से संबंधित है। तो अगली क्वालिफिकेशन है कि व्यक्ति की न्यूनतम उम्र कम से कम 30 वर्ष की होनी चाहिए। व्यक्ति की न्यूनतम उम्र कम से कम 30 वर्ष की होनी चाहिए। तो इस बात का क्या मतलब है? इस बात का यह मतलब है कि जो भी व्यक्ति 30 वर्ष से कम आयु वाले हैं वो राज्यसभा के सदस्य नहीं बन सकते। तो जिस व्यक्ति को भी राज्यसभा का सदस्य बनना है वो या तो 30 साल का हो या 30 साल से अधिक का हो। ओके, यानी कि उसकी उम्र 30 वर्ष के बराबर हो या फिर 30 वर्ष से अधिक हो। ओके, तो ऐसा कोई भी व्यक्ति राज्यसभा के सदस्य नहीं बन सकता जिसकी आयु 30 वर्ष की उम्र से कम हो। तो यदि किसी व्यक्ति को राज्यसभा का सदस्य बनना है तो उसकी कम से कम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। सो आइए अब हम चौथी अहर्ता के बारे में चर्चा करते हैं। अब फ्रेंड्स, इसके अलावा देश का संसद यानी कि parliament, देश का संसद विधि बनाकर इस सूची में अन्य क्वालिफिकेशंस या अर्हताओं को भी जोड़ सकता है। ओके, यानी कि यदि देश का संसद चाहे तो वो विधि बनाकर इस सूची में अन्य क्वालिफिकेशंस को या फिर अन्य अर्हताओं को भी जोड़ सकता है। तो उस व्यक्ति के पास ऐसी अन्य अहर्ताएं भी होनी चाहिए जो संसद द्वारा मांगी गई हों। ओके, तो उस व्यक्ति के पास ऐसी समस्त अहर्ताएं होनी चाहिए जो कि संसद ने विधि बनाकर निश्चित की हो। जैसे कि फ्रेंड्स मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान के चलिए फ्रेंड्स, ये जो व्यक्ति है, मान के चलिए कि ये जो व्यक्ति है ये राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है। ओके, ये जो व्यक्ति है ये राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है। अब फ्रेंड्स ये व्यक्ति उत्तर प्रदेश से, ओके, ये व्यक्ति उत्तर प्रदेश से राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है। तो यदि ये व्यक्ति उत्तर प्रदेश से राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है तो इसको चाहिए कि यह किसी भी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक रजिस्टर्ड वोटर हो। ओके, किसी भी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक रजिस्टर्ड वोटर हो, यानी कि किसी भी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में एक पंजीकृत वोटर हो, एक पंजीकृत मतदाता हो। अब फ्रेंड्स यहां पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि मान के चलिए ये जो व्यक्ति है ये उत्तर प्रदेश से बनना चाहता है राज्यसभा का सदस्य, लेकिन फ्रेंड्स मान के चलिए कि ये व्यक्ति मध्य प्रदेश की किसी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में पंजीकृत मतदाता है। ओके, तो मान के चलिए कि ये व्यक्ति मध्य प्रदेश के किसी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में पंजीकृत मतदाता है। तो अब हमारा सवाल है कि क्या इस स्थिति में ये व्यक्ति उत्तर प्रदेश से राज्यसभा का चुनाव लड़ सकता है? तो इस बात का जवाब है हाँ, यस। ओके, तो यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है, राज्यसभा का चुनाव लड़ना चाहता है, तो उसके लिए ये आवश्यक नहीं है कि उसे उसी प्रदेश में उसे उसी प्रदेश में लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में रजिस्टर्ड वोटर होना चाहिए। इस बात की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ओके, आवश्यकता किस चीज की है? आवश्यकता इस चीज की है कि उस व्यक्ति को देश में किसी भी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक रजिस्टर्ड वोटर होना चाहिए। जैसे कि भले ही ये व्यक्ति मध्य प्रदेश की लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक पंजीकृत मतदाता है, तो भी ये व्यक्ति उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ सकता है। ओके, तो मैं आपको इस बात को समझाना चाहता हूं कि संसद विधि बनाकर जो भी अहर्ताएं निश्चित करेगा व्यक्ति को, वो सभी अहर्ताओं को, वो व्यक्ति के पास वो सभी क्वालिफिकेशंस यानी कि अहर्ताएं होनी चाहिए। सो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स उस व्यक्ति को किसी भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट यानी कि लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। अब ऑफिस ऑफ प्रॉफिट या लाभ के पद का क्या मतलब है? तो लाभ के पद का मतलब है कि यदि आपकी नियुक्ति यानी कि आपका अपॉइंटमेंट सरकार ने किया है, यदि आपका रिमूवल यानी कि आपको हटाने की शक्ति सरकार के पास है, इसके अलावा आपको आपके कार्य के लिए पैसा मिल रहा है यानी कि मनी मिल रहा है। ओके, तो ऐसे किसी भी पद को हम लाभ का पद कहेंगे। तो लाभ का पद कौन सा पद है कि आपका अपॉइंटमेंट यानी कि नियुक्ति सरकार ने की है, आपका रिमूवल यानी कि आपको हटाने की शक्ति सरकार के पास है, इसके अलावा आपको आपके कार्य के लिए पैसा मिल रहा है, तो ऐसे किसी भी पद को हम लाभ का पद कहेंगे। तो राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आवश्यक है कि व्यक्ति को किसी भी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। सो आइए फ्रेंड्स, अब हम राज्यसभा की स्पेशल पावर्स यानी कि विशेष शक्तियों के बारे में चर्चा करते हैं। तो क्या है राज्यसभा की सबसे पहली special power? So friends, Rajya Sabha की पहली स्पेशल पावर आर्टिकल 312 यानी कि अनुच्छेद 312 में दी हुई है। ओके, और ये जो स्पेशल पावर है ये ए I S, A I S का अर्थ होता है ऑल इंडिया सर्विसेज, इसे हम हिंदी में कहते हैं अखिल भारतीय सेवाएं। तो पहली जो शक्ति है वो AIS यानी कि अखिल भारतीय सेवाओं से संबंधित है। फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले भी इस बात को समझाया था कि AIS क्या होता है और आज मैं आपको पुनः इस बात को शॉर्ट में समझाने का प्रयास करता हूं कि AIS का क्या मतलब होता है। सो फ्रेंड्स, यदि हम सिविल सर्विसेज यानी कि सिविल सेवा की बात करें तो जो सिविल सर्वेंट्स हैं यानी कि सिविल सेवक हैं वो तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहले आते हैं सेंट्रल सिविल सर्वेंट्स यानी कि केंद्रीय सिविल सेवक। उसके बाद AIS ऑफिसर्स यानी कि ऑल इंडिया सर्विस ऑफिसर्स जिसे हम कहते हैं अखिल भारतीय सेवा। ओके, तो AIS यानी कि अखिल भारतीय सेवा। और उसके बाद हैं स्टेट सिविल सर्वेंट्स यानी कि राज्य सिविल सेवक। अब फ्रेंड्स, जो सेंट्रल सिविल सर्वेंट्स होते हैं इनका जो अपॉइंटमेंट है यानी कि इनकी जो नियुक्ति है वो सेंटर द्वारा की जाती है। उसके अलावा ओके, उसके अलावा ये जो कार्य करते हैं यानी कि ये जो वर्क करते हैं वो भी ये सेंटर के लिए करते हैं। उसके बाद यदि हम राज्य सिविल सेवकों की बात करें तो राज्य सिविल सेवकों की नियुक्ति यानी कि अपॉइंटमेंट कौन करता है? राज्य द्वारा किया जाता है। ओके, और ये वर्क किसके लिए करते हैं, कार्य किसके लिए करते हैं, तो ये राज्य के लिए ही कार्य करते हैं। अब फ्रेंड्स, यदि हम सेंट्रल सिविल सर्वेंट्स की बात करें, केंद्रीय सिविल सेवकों की बात करें, तो इसका एक एग्जाम्पल हो सकता है आईआरएस ऑफिसर्स यानी कि इंडियन रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर्स। उसके बाद यदि हम राज्य सिविल सेवकों की बात करें तो इनका एक एग्जाम्पल हो सकता है एसडीएम, ओके, यानी कि सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। सो केंद्रीय सिविल सेवकों की नियुक्ति कौन करता है? केंद्र सरकार। और ये कार्य किसके लिए करते हैं? केंद्र सरकार के लिए। राज्य सिविल सेवकों की नियुक्ति कौन करता है? राज्य सरकार। और ये कार्य किसके लिए करते हैं? राज्य सरकार के लिए। लेकिन फ्रेंड्स, ऑल इंडिया सर्विस के जो ऑफिसर्स होते हैं यानी कि अखिल भारतीय सेवा के जो अधिकारी होते हैं उनके साथ ऐसा नहीं है। तो सबसे पहला सवाल यह है कि ऑल इंडिया सर्विस ऑफिसर्स की जो नियुक्ति है यानी कि अपॉइंटमेंट है वो कौन करता है?
तो ऑल इंडिया सर्विस यानी कि अखिल भारतीय सेवाओं के जो अफसर होते हैं उनकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। यानी कि इनकी नियुक्ति कौन करता है? इनकी नियुक्ति सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। लेकिन इसके बाद सवाल आता है कि जो एआईएस ऑफिसर्स है वो कार्य किसके लिए करते हैं, वो वर्क किसके लिए करते हैं। तो अब यहां पर आंसर थोड़ा सा ट्विस्टेड है, तो आप लोग ध्यान से सुनना कि एआईएस ऑफिसर सेंटर के लिए भी कार्य करते हैं और प्लस स्टेट्स के लिए भी कार्य करते हैं, यानी कि वो केंद्र के लिए भी कार्य करते हैं और प्लस वो राज्यों के लिए भी कार्य करते हैं। तो इस टाइप के ऑफिसर्स को हम कहते हैं एआईएस ऑफिसर्स। अब फ्रेंड्स एआईएस ऑफिसर्स में कौन-कौन से ऑफिसर्स आते हैं? तो एआईएस ऑफिसर्स में आते हैं IAS ऑफिसर्स यानी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, भारतीय प्रशासनिक सेवा। उसके बाद आते हैं इंडियन पुलिस सर्विस यानी कि आईपीएस, और उसके बाद आते हैं आईएफएस, आईएफएस यानी कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस जिसे हम कहते हैं भारतीय वन सेवा। तो ये जो तीनों ऑफिसर्स हैं ये एआईएस यानी कि ऑल इंडिया सर्विसेज या फिर अखिल भारतीय सेवा में आते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि राज्यसभा को एआईएस ऑफिसर्स के रिगार्डिंग क्या विशेष शक्ति प्राप्त है। सो फ्रेंड्स, अनुच्छेद 312 के अकॉर्डिंग राज्यसभा को, राज्यसभा को ये विशेष शक्ति प्राप्त है कि राज्यसभा यदि विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित कर कर, विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित कर कर यदि संसद को ये शक्ति प्रदान कर दे तो संसद को यानी कि parliament को ये शक्ति प्राप्त हो जाती है कि संसद एक या उससे अधिक, ओके, एक या उससे अधिक ऑल इंडिया सर्विसेज को यानी कि अखिल भारतीय सेवाओं को बना भी सकता है यानी कि क्रिएट कर सकता है, और उसके अलावा उन्हें खत्म भी कर सकता है यानी कि अबॉलिश भी कर सकता है। तो क्या मतलब है इस बात का? तो आइए मैं आपको इस बात को थोड़ा और डिटेल में समझाता हूं। तो फ्रेंड्स इस ब-, इस चीज का प्रोसीजर ये है कि मान के चलिए ये राज्यसभा है, ओके। तो अब राज्यसभा को क्या करना होगा? राज्यसभा को एक रिजोल्यूशन पास करना होगा, ओके, यानी कि राज्यसभा को एक प्रस्ताव पास करना होगा, ओके। और इस प्रस्ताव में क्या लिखा होगा? इस प्रस्ताव में ये लिखा होगा कि राज्यसभा संसद को ये विशेष शक्ति प्रदान कर रही है, राज्यसभा संसद को ये शक्ति प्रदान कर रही है, ये पावर दे रही है कि संसद एक या उससे अधिक अखिल भारतीय सेवाओं का निर्माण भी कर सकता है या उन्हें खत्म भी कर सकता है, यानी कि उन्हें क्रिएट भी कर सकता है या उन्हें अबॉलिश भी कर सकता है। अब इस रिजोल्यूशन को, इस प्रस्ताव को पारित करने के लिए कितने बहुमत की आवश्यकता होती है? तो इस प्रस्ताव को राज्यसभा में पारित करने के लिए कितने बहुमत की आवश्यकता होती है? तो a majority of more than two third of the members present and voting, यानी कि उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों में से दो तिहाई के बहुमत की आवश्यकता होती है। उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों में से दो तिहाई के बहुमत की आवश्यकता होती है। फ्रेंड्स, यदि आपको इस बहुमत का अर्थ पता नहीं है तो शुरुआती क्लासेस में ही मैंने बहुमत के ऊपर यानी कि मेजोरिटी के ऊपर एक वीडियो बनाया था, तो आप लोग उस वीडियो को जाकर मेजोरिटी वाली यानी बहुमत वाली क्लास अटेंड कर सकते हैं। ओके, तो यदि राज्यसभा इस प्रस्ताव को उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों में से दो तिहाई के बहुमत से पास कर देती है तो संसद को यह शक्ति प्राप्त हो जाएगी कि संसद एक या उससे अधिक अखिल भारतीय सेवा को बना सकता है, यानी कि क्रिएट कर सकता है, उसके अलावा अबॉलिश भी कर सकता है, यानी कि खत्म भी कर सकता है। तो ये है राज्यसभा की पहली विशेष शक्ति। सो फ्रेंड्स, यदि हम राज्यसभा की अगली स्पेशल पावर यानी कि अगली विशेष शक्ति के बारे में बात करें तो राज्यसभा की अगली स्पेशल पावर अनुच्छेद 67 क्लॉज बी, आर्टिकल 67 क्लॉज बी यानी कि अनुच्छेद 67 खंड खा में दी हुई है। अब क्या है ये स्पेशल पावर? ये स्पेशल पावर ये है कि भारत को उपराष्ट्रपति को हटाने की जो प्रक्रिया है, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को रिमूव करने की जो प्रोसेस है, उसे सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में ही शुरू किया जा सकता है। भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया यानी कि भारत के उपराष्ट्रपति को वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को रिमूव करने की प्रक्रिया सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में ही शुरू की जा सकती है। ओके, तो इस बात का मतलब ये हुआ कि भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने का जो प्रस्ताव है उसे सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के रिमूवल के जो प्रोसेस है उसे सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही इनिशिएट सॉरी सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में ही इनिशिएट किया जा सकता है। ओके, तो यदि हम समराइज करें तो हम ये कह सकते हैं कि भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में ही शुरू की जा सकती है। The process to remove the vice president of India can only be initiated in Rajya Sabha. इस बात का यह मतलब हुआ फ्रेंड्स कि लोकसभा, ओके, यदि हम बात करें लोकसभा की तो इस बात का यह मतलब हुआ कि भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया लोकसभा में शुरू नहीं की जा सकती। The process to remove the vice president of India can not be introduced in Lok Sabha. Bharat के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया लोकसभा में शुरू नहीं की जा सकती। भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में शुरू की जा सकती है। सो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, राज्यसभा की अगली विशेष शक्ति अनुच्छेद 249 यानी कि आर्टिकल 249 में दी हुई है। तो क्या कहता है आर्टिकल 249? सो फ्रेंड्स, आर्टिकल 249 के अकॉर्डिंग अगर राज्यसभा अगर राज्यसभा अब देखिए फ्रेंड्स, इसके पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूं। तो जैसे कि इस बात को मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमारे सो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं आपको इस बात को पहले ही बता चुका हूं कि भारत एक फेडरल देश है, यानी कि भारत एक संघीय देश है। ओके, तो फेडरल देश या संघीय देश होने से क्या मतलब है? फेडरल देश या संघीय देश होने से मतलब है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का क्लियर कट विभाजन किया गया है। और इसी के लिए तीन लिस्ट्स हैं, जो कि है यूनियन लिस्ट यानी कि संघ सूची, स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य सूची और कंकरेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची।
अब फ्रेंड्स, यूनियन लिस्ट यानी कि संघ सूची में जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जितने भी विषय हैं, उन पर देश की संसद कानून बनाती है। ओके, यानी कि ये केंद्र सरकार के लिए विषय हैं। उसके बाद स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य सूची में जितने भी विषय हैं उनमें राज्य की विधानसभा, ओके, राज्य की लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि राज्य की विधानसभा उनके लिए कानून बनाती है। और यदि हम कंकरेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची की बात करें तो इस पर parliament भी कानून बना सकती है और स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली भी कानून बना सकती है, यानी कि संसद भी कानून बना सकता है और राज्य की विधानसभा भी कानून बना सकती है। ओके, तो इस बात से हम क्या निष्कर्ष निकालें? इस बात से हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जो राज्य सूची है, राज्य सूची पर संसद कानून नहीं बना सकती। ओके, संसद संघ सूची पर कानून बना सकती है और समवर्ती सूची पर, परंतु राज्य सूची पर नहीं बना सकती। राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार किसको प्राप्त है? राज्य सूची में कानून बनाने का अधिकार राज्य की विधानसभा को प्राप्त है। अब फ्रेंड्स, आइए अब हम देखते हैं कि राज्यसभा को इस संबंध में क्या विशेष शक्ति प्राप्त है। सो फ्रेंड्स, यदि राज्यसभा, ओके, यदि राज्यसभा एक प्रस्ताव पारित करे, राज्यसभा क्या करे, एक प्रस्ताव पारित करे यानी कि एक रिजोल्यूशन पास करे, और इस रिजोल्यूशन में क्या लिखा हो, उस रिजोल्यूशन में यह लिखा हो कि state list, okay, state list यानी कि राज्य सूची का कोई विषय, स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य सूची का कोई विषय राष्ट्रीय महत्व का है, राज्य सूची का कोई विषय राष्ट्रीय महत्व का है, तो संसद को राज्य सूची के उस विषय पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। ओके, तो क्या है प्रोसेस, आइए मैं आपको एक बार फिर से समझाता हूं। सो फ्रेंड्स, मान के चलिए कि राज्यसभा ने एक प्रस्ताव पास किया और इस प्रस्ताव को पास करने के लिए कितने बहुमत की आवश्यकता होती है? इस प्रस्ताव को पास करने के लिए majority of two third of the members present and voting, यानी कि उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों में से दो तिहाई के बहुमत की आवश्यकता होती है। यदि इस बहुमत से राज्यसभा ने यह प्रस्ताव पारित कर दिया कि उस, ओके, यदि इस बहुमत से राज्यसभा ने एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें यह लिखा हो कि राज्य सूची का यानी कि स्टेट लिस्ट का कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट, स्टेट लिस्ट का कोई विषय राष्ट्रीय महत्व का है, राष्ट्रीय महत्व का है यानी कि नेशनल इंपॉर्टेंस का है, तो उस पर्टिकुलर विषय पर संसद को कानून बनाने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। तो फ्रेंड्स, यदि कुछ लोगों को इस बात अभी भी समझ में नहीं आ रही हो तो आइए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं जिसके थ्रू आपको ये बात अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं, पुलिस, ओके, पुलिस जो है, पुलिस किसका सब्जेक्ट है? पुलिस राज्य सूची यानी कि स्टेट लिस्ट का एक सब्जेक्ट है, यानी कि पुलिस के रिगार्डिंग जितने भी कानून है वो कौन बनाता है? राज्य की विधानसभा बनाती है। अब फ्रेंड्स, हम जानते हैं कि भारत में बहुत सारे राज्य हैं, ओके, भारत में बहुत सारे स्टेट्स हैं।
अब मान के चलिए कि क्या हुआ कि सभी राज्यों में क्राइम यानी कि अपराध बढ़ने लगा। ओके, सभी राज्यों में अपराध के बढ़ने की दर क्या हुआ, बढ़ गई, सभी राज्यों में अपराध बढ़ने लगा। और यदि सभी राज्यों में एक साथ अपराध बढ़ रहा है तो इस बात का क्या मतलब है कि ये बढ़ता हुआ अपराध अब एक राष्ट्रीय महत्व का विषय है। क्यों? क्योंकि पूरे के पूरे राष्ट्र में, पूरे के पूरे देश में एक साथ अपराध बढ़ रहा है। तो इस बात का यह मतलब हुआ कि अब यह आवश्यकता है कि पुलिस के रिगार्डिंग और अच्छे कानून बनाए जाएं। राज्य की विधानसभाएं पुलिस के रिगार्डिंग ऐसे कानून नहीं बना पा रही हैं जिससे कि अपराध को कंट्रोल किया जा सके, और ये जो समस्या है वो पूरे के पूरे देश में बढ़ रही है, यानी कि ये जो विषय है ये एक राष्ट्रीय महत्व का विषय है। ओके, अब फ्रेंड्स यदि राज्यसभा क्या करे, उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों में से दो तिहाई के बहुमत से ये प्रस्ताव पारित कर दे कि पुलिसिंग जो है, ओके, जो पुलिस व्यवस्था है वो अब राष्ट्रीय महत्व का विषय है, तो देश की संसद को, ओके, यानी कि इंडिया की parliament को पुलिस के रिगार्डिंग कानून बनाने का अधिकार प्राप्त हो जाएगा। तो ये है आर्टिकल 249 के अंतर्गत राज्यसभा, राज्यसभा की अगली विशेष शक्ति। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा, और यदि आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और इस चैनल के बारे में उन सभी लोगों को इन्फॉर्म करें जो कि यूपीएससी या किसी भी स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हों। नोट्स का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और आप मेरी वेबसाइट Prashant IAS dot com से भी नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे अगली क्लास में। Till then take care of yourself. Thank you.